अब तक आप UPI payment QR scan के जरीए, phone number के जरीए या UPI number के जरीए payment करते आये होंगे लेकिन जल्द ही आप सिर्फ phone tap करके payment कर सकेंगे यह सोविदा NPCI 28 अगस्त से शुरू होने वाले FinTech Festival में launch कर सकता है क्या है पूरी खबर विस्तार से समझते हैं हमारी सही होगी एकता सूरी से बताईए एकता क्या है पूरी खबर NPCI तो जाना ही जाता है payment system में करांती लेकर आने के लिए और अगर सूत्रों की माने तो इस महीने के आंत में मुंबई में जो FinTech Festival होने वाला है उसमें NPCI लांच करने वाला है UPI Tap & Pay UPI Tap & Pay एक ऐसी service है जो payment system को और आसान बनाने वाली है अब अभी हम क्या करते हैं कि अगर UPI से हमको payment करनी है तो या तो हम phone number डालते हैं UPI ID डालते हैं या फिर QR code scan करते हैं UPI Tap & Pay से सिर्फ अपने handset को QR code के साथ tap करना होगा और payment हो जाएगी इसमें दरसे near field communication technology का इस्तेमाल होगा जो QR code होगा वो near field NFC जो है उससे enabled होगा जो devices है handset है वो भी NFC के लिए सक्षम अगर होँगे तो ही ये service यूज़ कर पाएँगे जब phone tap होगा तो NFC के जरीए receiver का UPI ID जो है वो receive कर लिया जाएगा ताकि उससे payment हो अब 500 रुपए से कम की अगर payment है तो UPI light के तहत आप कर सकते हैं और UPI light के लिए अपने biometrics लगते हैं, pin लगता है लेकिन 500 रुपए से ज्यादा की payment यहाँ पर है तो आप से pin मांगा जा सकता है अब ये जो service है हम महीने के अंत में launch होते हुए देख सकते हैं पूरी तरह से secure है ये service अक्सर लोग सोचते हैं कि अगर phone गुम हो गया तो गलत इस्तमाल हो सकता है यहाँ पर जो safety measures है थीक credit card की तरह ही है यह debit card की तरह है जो अक्सर हम tap करते हैं contactless payments के लिए अगर किसी का phone गुम हो जाता है तो उसे UPI अपनी ID जो है वो ब्लॉक करनी होगी गूगल पे, Paytm इन apps को contact करना होगा यहाँ पर ये जो service है अपने phone पर disable करनी होगी पूरी तरह से यह secure होने वाला है और tap and pay जो payment system को है वो और आसान और तेज बनाने वाला है शुक्रिया एकता इस पूरी जानकारी के लिए और अब बात करते हैं